MOOLI, जिसे इंग्लिश में radish के नाम से पहचाना जाता है। आज हम बात करेंगे इसी वेजिटेबल के बारे में कि इसे खाना किस हद तक फ़ायदेमंद है और इसे किन किन बीमारियों में किस तरीके से इस्तेमाल करना हमें बेनिफिट दे सकता है। MOOLI की इब्तिदा चीन में हुई और अब तक MOOLI की कई इकसाम दरियाफ्त हो चुकी हैं। देसी खानों में तो ये बहुत ही ज़्यादा मकबूल है, हाँ, लेकिन मॉडर्न खानों में इसका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता देखा गया। लेकिन वहीं बहुत से लोग आज भी अपनी रोज़ाना की खुराक में इसे शामिल रखते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि MOOLI फ़कत एक सब्ज़ी ऐसी है जो हमारी ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करती है, बल्कि बेशुमार अद्वियात खूबियों की हामिल भी है और हमें कई बीमारियों से बचाती है। हमारी सेहत पर कई तरह अच्छे असरात मुरत्तब करती हैं और इसमें शामिल विटामिन और मिनरल्स हमारे जिस्म को अंदर और बाहर से सेहतमंद बनाते हैं। MOOLI के तमाम तर फ़वाइद हासिल करने के लिए इसे कच्ची हालत में खाना चाहिए। MOOLI और इसके पत्तों को साग के तौर पर भी पकाकर खाया जाता है। इसका अचार भी डाला जाता है। muli ke parathe भी पकाए जाते हैं जो बहुत लजीज होते हैं और इन्हें शौक़ से खाया जाता है। ग़िज़ाई माहिरीन का कहना है कि MOOLI एक मौसमी सब्ज़ी है जिसका इस्तेमाल लाजमी करना चाहिए और इससे सेहत पर आने वाले असरात से भी फ़ायदा उठाना चाहिए। MOOLI में फास्फोरस, कैल्शियम और विटामिन सी के अलावा आयरन की भी ख़ासी मिकदार होती है। इसका मिजाज गर्म, खुश्क है और ये फ़वाइद से मालामाल सब्ज़ी है और किस्मत से अब इसका मौसम भी है, तो इसको इस्तेमाल करके इससे खूब फ़ायदा उठाएं। लेकिन पहले जानें कि इसे किन किन बीमारियों में कैसे कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करेंगे पथरी की। गुर्दे में या मसाने में जो पथरी हो जाती है, MOOLI का इस्तेमाल करें। अगर इसे मुसलसल इस्तेमाल किया जाए तो पथरी रेज़ा रेज़ा होकर हमेशा के लिए जिस्म से खारिज हो जाती है। ये ख़ुद तो देर से हज़म होती है मगर ग़िज़ा को जल्दी हज़म करती है। बवासीर यानी पाइल्स की मर्ज़ में MOOLI का रस और MOOLI के पत्ते मरीज़ को खिलाने से शफा होती है। MOOLI को बारीक करके नमक लगाकर खाने से जिगर की इस्लाह होती है। यरकान के मर्ज़ में MOOLI के पत्तों का रस निकालकर चीनी मिलाकर मरीज़ को पिलाने से मर्ज़ ख़त्म हो जाता है और MOOLI खाने वालों को कभी यरकान नहीं होता। इसी तरह यरकान के लिए असरे MOOLI के पानी में चीनी मिलाकर यरकान के मरीज़ को पिलाने से मर्ज़ स्टूल के ज़रिए ख़त्म हो जाता है। MOOLI खाने के बाद गुड़ खा लेने से MOOLI जल्द हज़म हो जाती है और इसके बाद स्मेली बर्प यानी बदबूदार डकारे वगैरह भी नहीं आती। तिल्ली के अमराज में भी MOOLI का खाना बहुत मुफीद है। इसके खाने का तरीका ये है कि MOOLI को छीलकर और काट कर इसमें काले मिर्च और हल्का सा नमक लगाकर रात को इसको रख दें और सुबह निहार मुँह खा लें।
एक हफ़्ते में इंशाअल्लाह शिफा देगा। यही नुस्खा बवासीर यानी पाइल्स के लिए भी मुफीद है। MOOLI को मुसलसल खाने से पेशाब का रुक कर आना या जलन के साथ आना या कम आना या कतरा कतरा आना, ये तमाम शिकायत दूर हो जाती हैं। MOOLI का रस आंखों में एक दो कतरे रोज़ाना डालने से धुंध, जाला और मोतियाबिंद को शफा मिलती है और नज़र तेज़ हो जाती है। मसूड़ों के अमराज और दांतों की मजबूती के लिए MOOLI को काली मिर्च लगाकर खाने से शफा होती है और दांत मुख्तलिफ़ बीमारियों से महफूज रहते हैं। MOOLI खाने से बाउल मूवमेंट तेज़ हो जाती है और इस तरह कब्ज़ का मसला यानी कॉन्स्टिपेशन की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है। कान के दर्द और कान के दीगर अमराज के लिए MOOLI का रस हम वज़न लेकर उसमें हम वज़न तिलों का तेल मिलाएं और हल्की आंच पर रखें। जब रस जल जाए और खाली तेल रह जाए तो इसे छान कर बोतल में महफूज कर लें और नीम गर्म तेल के चंद कतरे कानों में टपकाने से कान का दर्द और कान की दीगर बीमारियां दूर हो जाती हैं। MOOLI का रस रोज़ाना अगर आप अपने हेयर्स पे अप्लाई करते हैं या स्कैल्प पे तो उससे गंजपन दूर होता है, बाल दोबारा उगने शुरू हो जाते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि सर के गंज को पहले तौलिए से रगड़ें और फिर MOOLI के रस से मालिश करें। MOOLI के बीज बड़े कारामद होते हैं। पीरियड्स रुकने की सूरत में भी या आपकी जो मंथली साइकिल है वो डिले हो रही है, किसी भी वजह से आपके पीरियड्स लेट हो गए, तो उसके लिए आप आठ तोला MOOLI के बीज अगर नीम गर्म पानी के साथ खाएं तो रुके हुए पीरियड्स भी जारी हो जाते हैं। अगर किसी को कुव्वत बा बढ़ानी है तो उसको चाहिए कि सुबह निहार मुँह MOOLI के बीज पानी के साथ खाए, इससे कुव्वत बा बढ़ती है और मादा तौलीद गाढ़ा होता है। इसी तरह अगर दांत वाली जगह पे किसी को अगर कोई दांत हो जाए तो उस जगह पर MOOLI के बीज लीमू के रस में पीस कर लगाने से शफा होती है। एक माशा muli ka namak शहद में मिलाकर चटाने से दमा ख़त्म हो जाता है। अलबत्ता तीन हफ्ते तक इलाज जारी रखना चाहिए। जिगर के अमराज के लिए एक माशा muli ka namak हर रोज़ लस्सी के साथ पीने से जिगर के तमाम अमराज ख़त्म हो जाते हैं। muli ka namak बहुत से अमराज का इलाज है। इसके लिए सख्त बड़ी बड़ी मूलियों को काट लें और बारीक करके धूप में सुखा लें। खुश्क होने पर इन्हें जलाएं। जब राख बन जाए इसे पानी में डाल दें और दो चार दिन पड़े रहने दें। पानी में नमक ऊपर आ जाएगा और राख नीचे बैठ जाएगी। इस पानी को निथार लें, इसे आग पर पकाकर खुश्क कर लें। नीचे जो बचेगा इसे खुरच कर शीशे में भर लें। ये muli ka namak होगा। बदहज़मी दूर करने के लिए एक माशा muli ka namak गर्म पानी के साथ पीना चाहिए, फ़ौरन बदहज़मी दूर हो जाती है। इसी तरह बदलते हुए मौसम में नज़ला ज़ुकाम आम होता है तो MOOLI का एक माशा नमक गर्म पानी के साथ खाने से नज़ला ज़ुकाम को आराम आ जाता है। MOOLI ka namak चार गुना शहद में मिला लें, इसके एक सिलाई आंखों में लगाने से आशुब चश्म को आराम आ जाता है। चुटकी भर muli ka namak सूंघ लें, दिमाग के कीड़े, नज़ला और ज़ुकाम के लिए मुफीद हैं। चीनी मिलाकर muli ka namak एक माशा तक खाने से पुरानी खांसी को आराम आ जाता है। जिस तरह से मूली के बीज और बीमारी और परेशानी में आपके लिए काफ़ी फ़ायदा रखते हैं, इसी तरह ये ब्यूटी प्रोडक्ट में भी आपके लिए बहुत कारामद साबित होते हैं। मूली के बीज इस्तेमाल करने से चेहरे पे मौजूद स्याही माइल कलर या फिर जो डार्कनेस आ जाती है या फिर पैचेस पड़ जाते हैं वो ख़त्म होते हैं। ये स्किन के कलर को लाइटन करने में बहुत हेल्प करता है। तो इसके बीज को पीस कर आप उपटन में मिला सकते हैं या किसी भी तरीके से इसका मास्क के तौर पर आप इसको अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। मूली भूख बढ़ाती है और ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करती है। मूली के तमाम तर बेनिफिट्स हासिल करने के लिए इसे कच्ची हालत में सलाद की तरह खाना चाहिए। पकाने पर इसके हयातीन अज्जा ज़ाया हो जाते हैं। शुगर के मरीज़ों को ज़मीन के अंदर पैदा होने वाली ग़िज़ाओं से परहेज़ करना चाहिए, कहा यही जाता है। लेकिन मूली में ये खासियत है कि ये शुगर के मरीज़ों के लिए मुफीद है और खून में शुगर की मिकदार को नहीं बढ़ाती। अगर आप इस बीमारी का शिकार हैं तो रोज़ाना मूली खाएं। ये मैदे में फंसी हुई खाने को बाहर निकालने में मददगार साबित होती है। ये मैदे में तेज़ाबियत को कम करने और सीने की जलन को ख़त्म करती है। लेकिन याद रहे कि मूली का इस्तेमाल रात को हरगिज़ नहीं करना चाहिए। मूली में ऐसे केमिकल होते हैं जो कैंसर के ख़िलाफ़ लड़ते हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन सी की मौजूदगी की वजह से ये डीएनए को सेहतमंद रखकर कैंसर के ख़िलाफ़ मुदाफ़त करने में मदद करते हैं। पोटेशियम की मौजूदगी की वजह से मूली हमारे खून में पोटेशियम और सोडियम की मिकदार को कंट्रोल करते हुए हमारा ब्लड प्रेशर काबू में रखती है। ऐसे लोग जिन्हें सांस की तकलीफ़ हो, इन्हें चाहिए कि वो मूली खाएं, क्योंकि इसमें मौजूद अज्जा की बदौलत सीने की जकड़न ख़त्म हो जाती है और सांस में रवानी आती है। दांतों को साफ़ करने और चमकदार बनाने के लिए मूली का रस और सिरका एक एक चम्मच, बेकिंग सोडा और नमक एक चुटकी मिलाकर दांतों पर लगाएं। दांत साफ और चमकदार हो जाएंगे। बॉडी में कहीं पेन हो रहा हो तो उस पेन को ख़त्म करने के लिए मूली के पत्ते बड़े कारामद होते हैं। उसके लिए आपने करना ये है कि सरसों के तेल में मूली के पत्ते जलाएं। जब वो पत्ते जल जाएं तो फिर उसमें आप नए पत्ते डालें और इस अमल को दो से तीन दफ़ा दोहराएं। जब पत्ते अच्छी तरह जल जाएं और तेल तैयार हो जाए, उसको ठंडा करके किसी शीशी में भर लें और ये तेल आप अपनी जो दर्द वाली जगह है उस पर अप्लाई करें, काफ़ी उससे आपको आराम आएगा। मूली का अचार भी एक अच्छी चीज़ है। मूली के टुकड़े काट लें और मर्तबान में डालकर रख लें, उम्दा और लजीज अचार बनेगा। ये अचार खाने से तिल्ली, बवासीर और पेशाब की तकलीफ़ दूर हो जाती है। होपफुली आज की ये वीडियो मेरी हर वीडियो की तरह आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।